कैसे एक आदमी के गुस्सी के वज़े से चिप्स का इन्वेंसन हुआ और क्यों को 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 कोला एक ड्रिंक नहीं बलकि एक दवाई थी कैसे एक बच्चे की भूल के वज़े से आईस क्रीम का इन्वेंसन हुआ और किया मैगी पहली बार रवर से बनी थी ऐसे ही बहुत सी अमेजिंग चीजों के बारे में आप जानेंगे जो गलती से बन गई थी तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तों कि आप जानते हैं जो पोटाइटो चिप्स आप सब आज मजे से खाते हैं वो असल में गलती से इन्वेंट हुए थे दरसल दोस्तों पोटाइटो चिप्स पहली बार 1853 में जोर्ज क्रम नाम के एक सेफ ने इन्वेंट किये थे एक बार जोर्ज के रेश्टोरंट में एक कस्टमर ने खाने के लिए पोटाइटो फ्राइट औरेड करे लेकिन फ्राइज की मोटे आलू से वो कस्टमर बहुत नाराज हो गया और कंप्लेंड के कि ये फ्राइज बहुत ही ज़्यादा मोटे और कच्चे हैं इसलिए उसने सेफ को बुरा भला सुनाया और कहा कि तुम इन इक्स्पेरिंस हो जिसके बाद ये बात सेफ जॉर्ज के दिल पे लग गई और फिर गुस्से में आकर सेफ जॉर्ज ने आलू को पतला और बारीक बारीक काट कर उन्हें डीप फ्राइ करके उस पर नमक डाल कर उस कस्टमर को दे दिये मज़ेदार की बात ये है कि उस कस्टमर को वो चिप्स बहुत जादा पसंद आए तो कुछ इस तरह से गुस्से में पोटैटो चिप्स का इन्वेंशन हुआ वैसे दोस्तों कि आपको भी चिप्स खाने में अच्छे लगते हैं वैसे तो टी वैक्स चेन के टैग डाइनेश्टी में इन्वेंट हुए थे उस वक्त चाय के फ्लेवर को बचाने के लिए चाय को पोटलियों में बांध कर रखा जाता था लेकिन इन छोटे छोटे वैक्स का इन्वेंशन 1908 में थॉमस जे सलीवन ने किया था थॉमस एक टी मर्चंट थे जो अपनी चाय का सैंपल लोगों को छोटे छोटे वैक्स में बांध कर भेजा करते थे कुछ लोगों ने सैंपल को ऐसे डारेक्शली पाने में डालना सुरू कर दिया और उन्हें यह तरीका बहुत आसान और अच्छा भी लगा बस तभी से उनकी बैक्स को लोग रेगलर इस्तमाल करने लगे जो पिलो आज की जमाने में लगाते हैं कि आपको पता है कि वो कब और कैसे इन्वेंट हुए थे असल में दोस्तों पिलो आज से 7000 साल पहले मेसोपोटामिया में इन्वेंट हुआ था लेकिन दोस्तों वो पिलो यानी तकिये पत्थर या लकडी से बने होते थे और उस जमाने में पिलो गर्दन को आराम देने के लिए नहीं बलकि नाक मुह और कान को कीड़े मकोडे से बचाने के लिए यूच करा जाता था ताकि कीड़े अंदर ना जा सके अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर आज की वक्त के पिलो इतने सौप्ट क्यों बना जाते हैं असल में इसके पीछे भी एक कहानी है एक बार एक आदमी ने ऐसे पत्थर की तकिये के ऊपर कुछ कपड़ों को डाल दिया जिसके बाद जब वो उस पत्थर और कपड़ों के तकिये पर सोया तो उसे बहुत आराम महसूस हुआ बस तभी से लोगों ने मुलायम तकिये बनाना सुरू कर दिये वैसे अगर आपको वीडियो देखने में मजा आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दो यार कि आप जानते हैं कि इस्टिक आइसक्रीम का इन्वेंसन एक छोटे से बच्चे की भूल के वज़े से हुआ था जी हाँ अब से करीब 100 साल पहले 11 साल की बच्चे ने पानी में सोडा मिक्स करके रखा और चमच को उसी गलास में छोट कर वो बच्चा उसे पीना भूल गया उस वक्त ठंड का मौसम था इसलिए सुबह तक वो सोडा वाटर चमच के साथ ही गलास के अंदर जम गया और फिर उसने जब उसे ऐसे खाया तो उसे बड़े मज़े आए और फिर उसने जब यह सब को बताया तो अमेरिका के कनफेक्सनर हैडी वर्ड को आइडिया आया कि क्यों ना यह सोडा वाटर में फ्लेवर्स डाल कर इस्टिक आइसक्रीम के इनिवेंशन किया जाए और तब से आज तक यह सब की फेवरेट है नमबर 6 दोस्तो बबल रेप हम सभी को पसंद होता है क्योंकि इसे फोडने में हमें मज़ा जो आता है वैसे यह साइकोलोजिली भी प्रूबन है कि बबल रेप को फोडने से स्ट्रेस कम होता है लेकिन कि आप जानते है कि बबल रेप को आखिर किस परपर्च के लिए इनिवेंट किया गया था असल में दोस्तो बबल रेप को अल्फरेड फिल्डिंग और मार्क सावंस ने 1957 में दिवारों पर डिजाइन बनाने के लिए इनिवेंट किया था इसलिए पेंट के बॉक्स में बबल रेप को भी उसके साथ दिया जाता था लेकिन दोस्तो बबल रेप दिवारों पर अच्छे डिजाइन बनाने में तो कामयाब नहीं हो पाई लेकिन इसके इन्वेंटर्स ने नोटिस किया कि बवल रैप बॉक्स के अंदर पेंट को खराब होने से बचा पा रहा था तभी इसके इन्वेंटर्स ने बवल रैप को वाल पेंट करने की जगए पैकेजिंग में इस्तमाल करने का फैसला कर लिया और तब से अब तक बावल रैप को आप हर एक पैकेजिंग के अंदर देख सकते हैं कि आप जानते हैं कि सबकी most favorite drink कोका कोला को इंवेंट करने का परपज सरदर्द और इंजाइटिव को दूर करना था कोका कोलो को जान इस्टीद पेंवेंट किया था लेकिन जब वो यह सीरप बना रहे थे तब गलती से उनकी मिकसर में कारवोनेटेड वाटर गिर गया था जब जान ने इस सीरप को टेस्ट किया तो उन्हें इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगा बस तभी से आज तक कोका कोला का existence बना हुआ है आज आपको गैस जलानी हो या सीग्रेट्स आपको मैचिस की जरूरत पड़ती है लेकिन कि आपको पता है कि मैचिस का invention कैसे हुआ था मैचिस का invention 1826 में जॉन वाकर नाम की एक chemist ने किया था एक दिन जॉन हमेशा की तरह chemical की मदद से medicine बना रहे थे जॉन लकड़ी की छोटी छोटी इस्टिक की मदद से chemical को मिला रहे थे तभी एक स्टिक पर chemical लगा रह गया और सूख गया जिसके बाद जॉन ने जब उस केमिकल को हटाने के लिए उस इस्टीक को जमीन पर रगड़ा तो उसमें से आग लग गई और इस तरह से उन्हें मैचिस बनाने का आइडिया आया नमबर थ्री चुइंगम खाते हुई आपको हर रोज बहुत सारे लोग मिलते होंगे लेकिन कि आपने कभी सोचा है कि चुइंगम आखिर क्यों इन्वेंट किया गया था क्योंकि इससे आपको कोई निट्रेशन या एनरजी तो नहीं मिलती दोस्तो आप जानकर हैरान हो इसके अंदर बाद में फिलेवर और कलर एड़ करके उसे चुइंगम का नाम दे दिया असल में बवल की वज़े से ये प्रोडक्ट बहुत जल्दी ही लोगों को पसंद आने लगा नमबर टू प्लास्टिक की बारे में आप सब जानते होंगे प्लास्टिक बहुत यूजफूल होती है लेकिन इसकी बहुत सारे नुकसान भी होते हैं और सबसे बड़ा नुकसान तो पॉल्यूसन है जो इससे होता है लेकिन कि आप जानते हैं कि प्लास्टिक का इंवेंश एक्सिडेंटली हुआ था दरसल दोस्तों प्लास्टिक की इंवेंशन से पहले सीलेक नाम के प्रोड़क्ट को हर चीज के लिए जैसे सीडी बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता था और सीलेक का प्राइस भी बहुत जादा महेंगा होता था इसलिए एक कैमिस्ट लियो हेड् लोगों की सबसे फेवरेट डिस है लेकिन कि आपको बताए कि मैगी का इंवेंशन किसने कव और क्यों किया था दोस्तों मैगी का इंवेंशन 1884 में स्वीजर लेंड के जूलियस मैगी नाम के बिजनेसमेन ने किया था दरसल जूलियस बिजी वरकिंग वोमेन एंड मैन के लिए एक निउट्रेसियस और जल्दी पकने वाले डिस इन्वेंट करना चाहते थे इसलिए उन्होंने मटर और बीज की पाउडर का एक मसाला बनाया जिसे लोग आसानी से पका कर खा सकते थे जिसके अंदर बाद में नूडल भी सामिल कर दिया गया थे और मैगी को पहली वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ ही हमारे जैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि हम आप के लिए इसी तरह की कॉंटेंट लाते रहेंगे और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए भाई